नमस्कार, एक्जाम है पीबाई ज्हारखन चनल में आपका स्वागत है तो दोस्तों जूड़ चका हूँ मैं यहाँ पर आप सभी सहायक अधियापकों की तैयारी को ले करके तो हम आपको बताते चले यह ज्हारखन में सहायक अधियापक आप हैं आपके लिए अप एक से पांच के सिछक हैं तो आपके लिए हमारे टीम की तरब से complete set एक से पांच सिछक के लिए Hindi, English, Math, CDP, EBS, Origining इसमें सामिल है 1000 महतोपुन परशनों का टेस्ट दिरीज चलाया जा रहा है जिसमें आपको यहाँ पर महतोपुन परशन दिये जा रहे हैं विभीराजों के आकलन परिछा से आई हुए परशन इसमें होंगे और उसके साथ साथ आपका जो जैसी आटी टेस्ट बुक है उस पर अधारी सारे प्रशनों होंगे तो आपको बता दे अगर इस टेस्ट स्रीज में आप जुड़ना चाहते हैं भाग लेना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पर 100 रुपे इसके प्राइस रखे गए हैं आप 100 रुपे यानि 99 रुपेज दे करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और डेली सुबह में आपको एक यहाँ पर टेस्ट स्रीज दिया जाएगा जिसमें प्रशनों सभी मिक्स रहेंगे और उसको आप बनाएंगे और उसके बाद जो है आप यहाँ पर हमें उस टेस्ट स्रीज का एंसर स्रीज बेजेंगे उसके बाद फिर से आपको एंसर स्री परसेंट सपलता मिल जाएगी तो देखेगा किस तरह के प्रस्ण आते हैं यह सभी प्रस्ण आपको विभीन राज्यों के परिचाह में आये हुए हैं तो आप सभी देख लिजेगा और मुबाइल नमबर अभी तक भाग नहीं लिए हैं तो अभी के अभी मुबाइल नमर देख रहे हैं यहां से जुड़ जाए जड़ूर क्योंकि यह टेस्स आपके लिए रामबान काम करने वाला है और इसमें केवल वैसे ही प्रस्ण है जो अब तक भी राज्यों के आकलम परिच्छा में आये आपकी बारी है आपको अब जुड़ते हैं और यहां पर त्यारी जरूर कीजिएगा ठीक है फिल इन दा ब्लैंक सुटेवल प्रिपोजिशन यहां पर आपको जो है सुटेवल प्रिपोजिशन को देना है कि कौन सा प्रिपोजिशन सबसे अच्छा है ठीक है he came to me midnight on at in या upon क्या होगा ठीक है तो देखिए he came to me यहाँ पर बताने के लिए समय at का प्रयोग होता ठीक है तो me at midnight होगा क्या होगा at लगेगा यानि be इसका right answer होगा find the blank with correct preposition यहाँ भी आपको preposition जो है कौन सा preposition सही है बताना है he is junior me इसके साथ क्या लगेगा with का प्रयोगा from का then का या to का ठीक है तो he is junior to me होगा क्या होगा junior to me हो जाएगा अगला है fill in the blanks with the correct article कहीं गहाँ पर जो है आपको article fill in the blanks खाली जगा में correct क्या सही article होगा उसको बताना है तो क्या होगा तो यहाँ पर नील आर्मस्ट्रोंग वाज the first man to work on the moon यानि दो दो लगेगा दोनों में क्या होगा बोथ fill in the blanks में दो का प्रयोगा यानि right answer इसका यह हो जाएगा ठीक है यदि आपका भी right answer यह था तो आपको article अच्छा तरह से आ गया है add the right suffix to pluralize the word ox यानि ox का plural क्या होगा आपको इसमें suffix यानि परते क्या जुटेगा ना ओ बताना है suffix क्या होगा I-E-S, E-S, E-N या S तो आप जानते होगे ox का oxen होता है ox क्या होता है oxen यानि इसमें E-N जुटेगा क्या जुटेगा E-N आपका जुटेगा ना चलिए अगरा देखेगा रिजू का बिलोम सब्द है रिजू का बिलोम सब्द क्या होगा तो रिजू का विलोम सब्द क्या हो जाएगा आपका वाकर हो जाएगा ये आपका राइट एंसर हो जाएगा ठीक है चलिए अगला दिखेगा दिये गए सब्दों में से कौन सा सब्द तदभव है ठीक है तो संस्क्रीट के सब्द को आपकाते तदसम और हिंदी के सब्द को संस्क्रिट से हिंदी में जो आया है तद्भो और बाकी देशच भी देशच होता है तो इसमें कौन है तो देखेत जो है वो संस्क्रिट से हिंदी में आया हुआ है ये तद्भो सब्द है कौन सा है तद्भो चुचुंदर के सीर पर चमेली का तेल इसका क्या अर्थ है? मिथी आडमबर अयोग ब्यक्ति को अच्छी चीज़ देना अधिक पाने की लालच गरना ठीक है? तो यहाँ पर क्या होता है कि जो ब्यक्ति अयोग है आउ उसको अच्छी चीज़ दे दिजेगा तो रिग्वेद का सही संदिभिश्य चेट क्या है? रिक जोडवेद रिजोडवेद रिग जोडवेद रिजोडवेद रिजोडवेद ए- जो फलोग पकाने में सहेता करता है? साइटोकानीन, जिबरेलίν, आक्सीन, इथाइलीन. ना कौन सा है? आपको बताना ठीक है? तो देखे जो पादा फर्वन जो फलो को पकाने में सहता करता है वो आपका देखे इथाइलीन कौन है इथाइलीन या इथिलीन भी इसको हम लोग कहते हैं ठीक है बार सथारो सथीरपन में भारत की पहली यात्री ट्रेन चली ठीक नहीं बार सथारो सथीरपन में भारत की पहली यात्री ट्रेन कहां से कहां तक चली कलकत्ता से अलिपूर के बीच बंबाई से थाने के बीच बंबाई से कलकत्ता के बीच कलकत्ता से दमदम के बीच तो देख सभी जुड़ू देख लेंगे तो एसिया का सबसे बड़ा पसु मिला पुसकर में सोनपूर में हरिद्वार में नासिक में तो एसिया का सबसे बड़ा पसु मिला जो है वह आपको देखे सोनपूर में लगता है कहां पर लगता है सोनपूर मिला जो है उस सबसे बड़ा है प सविधान के कि संसोधन से सिच्छा एक मौलिक अधिकार बन गई है 25, 22, 86 या 92 तो देखे 26 सविधान संसोधन अधनियम जो 2002 इसके तहट सविधान का जो सिच्छा है उसको मौलिक अधिकार को बना दिया गए यह नि 6 सविधान संसोधा है डिसलेक्सिया में यह करने में कठनाई होती है, डिसलेक्सिया में क्या करने में कठनाई होती है, ब्यक्त करने में, पढ़ने या वर्तनी में या खड़ाओने में, ठीक है, तो देखें डिसलेक्सिया जो है, यह पढ़ने या वर्तनी में प्रोग्लम होता है, जैसे लक्स है, तो इसको बच्चा लुक्स पड़ता है, अगर यह M लिखा है, तो बच्चा इसको W पड़ता है, तो इस तरह से यह dyslexia में जो होता है, वर्तनी समंदी कुछ-कुछ है, जिसको पहचानने में प्रोग्लम होता है, कच्चा में छात्रों को प्रश्ण पूछने के लिए क्या करना चाहिए, प्रेरित करना चाहिए, अनुमती नहीं देना चाहिए, या रोक देना चाहिए, ठीक है, कच्चा में छात्रों को प्रश्ण पूछने के लिए क्या करना चाहिए, तो प्रेरित करना चाहिए, ठीक है, मानो विकास का प्रारम होता है मानो का विकास कहां से प्रारम होता है पूर बाले वस्था से गर्भा वस्था से सैस्वा वस्था से या उत्तर बाले वस्था ठीक है तो मानो विकास का जो प्रारम होता है ओ देखे आपका होता है गर्भा वस्था से मानोविकास का प्रारम होता है, अगला है, यदि मौसर A और 8 का फोर है, और लासर A और 8 का 24 है, तो A का मान गयात कीज़े ठीक है, तो देखें, दो संख्या दिहां पर दिया हुआ, A और 8, उसका मौसर 4 है है, और लासर 8 है, तो एक फर्मूला आप जानता होंगे, दो संख्या इन्टू LCM, मौसर कितना है, देखें, 4 आया है, इन्टू, लासर कितना है, देखें, 24 आया है, 83 की कितना हो गया, 24 कट गया, तो कितना बची आपको, 4 तिया, 12, यानि A बराबर कितना एंसर आ गया, 12, यही राइट एंसर हो गया, ठीक है, तो A बराबर इसका, 12 एंसर हो जा थेखते हैं मेक शाट र भांध अनौन्ट दे सकते हैं असंखें दे सकते हैं जीरा कोई गिंती नहीं की जा सकते तो असंख हो गाँ ठीक है असंख हो जागा टा चलिए एक गराम में कितना किलो गराम होता है आपको यह पर भर्ना है 1000 gram, 10-3 kg, 0.001 kg या 0.00001 kg होगा, कितना होगा, ठीक है? चल protections, धहिसness आपकेश्य रहा, lets our conversion design, में देखेंगे एक हजार ग्राम होता है होता है गाव सकता है न, अब 1 kg ब्राबर कितना हो गया तो 10 का पावर Q और 1 kg गराम होगा, लेकिन 1 g ब्राबर क्या होगा तो अब बताइए, आपके पास जो इहाँ पर option आया, वह आया देखिए, 1 kg ब्राबर आगया, 10 का पावर 3 और 1 g आगया, तो 1 g गराम के लिए क्या होगा तो एक और यह 10 का पावर Q जो है बटा मेंगा 10 का पावर Q और इधर क्या बच जाएगा इहां गराम है तो एक गराम बच गया इतना हो गया अब यह 10 का पावर 3 यहां पावर पलस में है अगर 10 को उपर ले जाएंगे तो पावर माइनस में हो जागा ठीक है तो इस का power minus 3 kg होगा. यह option किस्में है? तो देखें, यहाँ पर दिया हुआ है. 10 का power minus 3 kg ठीक है. J का man ग्यात किज़े, यदि संख्या 9 से भिभाज हो. यहाँ पर आपको देखना है कि संख्या 9 से भिभाज है, तो J का man तो देखे, जो दी गई संख्या नौ से भी भाजित हो गी, यदि संख्या के अंको का योग नौ से भी भाजित हो, ठीक है, बहुत सौट में हम लोग करेंगे, तो कितना था देखे, तेईस, जेड, सिक्स, यही है ना, तो देखे, दो और तीन को जोड़िएगा, पांच, पा चो एगारा, अब देखेगा, दो तीन, पांच, छो एगारा हो गया, और उसकेसाद जेड़ होते, एगारा में छो जोड़िएगा सट्र, यह 9 को पढ़़िएर द नहीं हैगा, एगारा में साथ जोड़िएगा तो यहिए साथ इसका इंसर हो जाएगा, ठीक है , इसका नीचे दिये गए, सब्दों मेंसे, बिसंच सबचुनिये रिजनी कंतरकत है, यानि कौन इसमें अलग है आपको बताना है तकया, रजाइ, बीश्थर या बैंड बाजा, देखिए. इसमें सबसे अलग और एक्रीद, ठीक है, तो आख, कान, नाख, ये सब क्या है, बाहरी भाग है, लेकिन एक्रीद जो है, वो, शरीर का आंतरिक भाग है, अंदर का भाग है, ठीक है, तो ये हमारी क्या होती है, ग्यानिंद्रिया होती है, ये ग्यानिंद्रिया है, इसलिए ये अलग है, और ये ह लेकिन धूप चस्मा यह धूप के लिए है यह स्मा अलग चीज है, ठीक है? तो सबसे और इसमें हो गया धूप का चस्मा है, या राईट एंसर डी होगा ठीक है चले अगला देखिएगा जूंड, डल, हंस या पसु सम्मू ठीक है तो देखिए जूंड तो सम्मू हो गया डल भी सम्मू है हो गया पसु सम्मू यह सभी एक गुरूप में है लेकिन हंस अकेला एक पच्छी है इसलिए यह सबसे अलग हो जागा तो मेरे प्यारे सिजब मंदू अभी तक जो आप टेस्स सीरीज में नहीं चूड़े हैं आसा है कि आप सभी जूड़ो जूड़ जूड़ जाएंगे 99 रूपीज देखर के आप यहां पर डेली 1000 विद्यारतियों के बीच परिछा दीजे और पाईए कि कितना नंबर आपको आ रहा है तो आज ही आप अभी मोबाद देखने के बाद जूर जूर जाएगा धन्यवाद